बच्चों हम पढ़ रहे हैं class 11 mathematics का पांचवा अध्याय Complex numbers यानी कि सम्मिश्र संख्याएँ व द्विघात समीकरण। बच्चों इसके भाग पांच तक के वीडियोस हमने पढ़ लिए। हमने अब तक देखा सम्मिश्र संख्या क्या होती है, इनका उपयोग कैसे करते हैं, इनको ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में व्यक्त कैसे किया जाएगा, इनका संयुग्मी क्या होगा, इनका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा। बच्चों अब बारी आती है इस चैप्टर के बिल्कुल इंपॉर्टेंट पोर्शन की, जिसको बोलते हैं सम्मिश्र संख्या का ज्यामितीय निरूपण, मापांक, कोणांक, ध्रुवीय रूप, मॉड्यूलस, आर्ग्यूमेंट्स, पोलर फॉर्म, इन सभी के बारे में बच्चों हम ढंग से पढ़ते हैं। तो पहले कुछ तुम्हें पांच मिनट के लिए थ्योरी पढ़नी पड़ेगी, फिर उसको प्रैक्टिकली मैं तुम्हें करके समझाता हूं। आइए सभी बच्चे बिल्कुल ध्यान से देखना, इसको नोट डाउन भी करना बाद में। ज्यामितीय रूप से प्रत्येक सम्मिश्र संख्या x प्लस आयोटा वाई को बच्चों ब्रैकेट लगा के एक्स वाई की फॉर्म में व्यक्त कर सकते हैं। एक्स का मतलब एक्स एक्सिस और वाई का मतलब वाई एक्सिस। जनरली बोल रहा हूं, यानी ये कोई बोले कि वन प्लस थ्री आयोटा तो एक्स अक्ष पर एक चलेंगे और वाई अक्ष पर तीन चलेंगे, है ना। को एक्स वाई समतल में उस बिंदु को निरूपित किया जा सकता है जिसके कार्तीय निर्देशांक एक्स कोमा वाई हो। इस निरूपण के अंतर्गत प्रत्येक सम्मिश्र संख्या के लिए समतल में एक निश्चित बिंदु है तथा समतल का प्रत्येक बिंदु एक निश्चित सम्मिश्र संख्या को व्यक्त करता है। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना। मान लो इसका ज्यामितीय निरूपण में दो, दो कोमा तीन है, इसका मतलब दो प्लस तीन आयोटा है वो, है ना। इस प्रकार सभी सम्मिश्र संख्याओं के समुच्चय को सी तथा समतल के सभी बिंदुओं को समुच्चय में एक एक की संगति वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस स्थापित होती है। अतः ऐसे समतल को सम्मिश्र समतल कॉम्प्लेक्स प्लेन या आर्गंड समतल या आर्गंड प्लेन या आर्गंड आरेख कहा जाता है। बहुत आसान है बच्चों ना। एक काम करना है, ये पूरी थ्योरी है, ये अभी थोड़ी कम समझ में आएगी, जब अपन इसके क्वेश्चंस करेंगे या थोड़ा सा अपन आगे बढ़ेंगे ना एक दो स्लाइड, तब ये सारी बातें तुम अपने आप समझ में आएगी। तो पहले तुम समझो फिर एक साथ नोट डाउन करना ना। <clears throat> अक्ष पर सभी विशुद्ध काल्पनिक संख्याएं स्थित होती है, इन्हें क्रमशः वास्तविक अक्ष तथा काल्पनिक अक्ष कहा जाता है। यानी कि बच्चों अक्ष पर क्या होती है, वास्तविक भी होती है और काल्पनिक भी होती है। जैसे देखो इस पर केवल विशुद्ध काल्पनिक होगी वाई एक्सिस पे, इस पर कौन सी होगी, विशुद्ध वास्तविक, ठीक है। वही जेड बराबर x plus iota y, x comma y. फिर बोल रहा हूं वास्तविक संख्याएं किस पे बच्चों, हॉरिजॉन्टल क्षैतिज रेखा में एक्स अक्ष पर, इमेजिनरी काल्पनिक बच्चों किस पे, वाई एक्सिस पे, है ना। बिल्कुल बेसिक है, इसको ऐसे देख लो तुम, है ना। आओ ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। किसी सम्मिश्र संख्या जेड का कोणांक जेड को निरूपित करने वाले दिष्ट रेखाखंड का वास्तविक अक्ष से झुकाव होता है, उसका कोण होता है बच्चों। जैसे मान लो आ, ये कोई लाइन ऐसे जा रही है हमारी, है ना, तो ये जो कोणांक है ना, ये जो झुकाव है, इससे इससे तात्पर्य दिष्ट रेखाखंड का वास्तविक अक्ष से झुकाव होता है। जेड के कोणांक को प्राय आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड या एम्पलीट्यूड ऑफ जेड से व्यक्त करते हैं। Z x plus iota y, z zero नहीं होगा। आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड बच्चों कोणांक जो होता है ना वो कैसे निकालते हैं, tan inverse y upon x से। बस ये देख लो, ये अभी बच्चों नॉर्मल थ्योरी है। जब इसके बच्चों देखो मैथमेटिक्स एग्जाम्पल से ज़्यादा समझ में आती है। जब मैं एग्जाम्पल समझाऊंगा ना तुम्हें कौन सा थीटा का अप्लाई करना है, किसमें कौन सा रूप लगाना है, सारी बातें बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको ये सब बातें नोट डाउन करनी है, ठीक है बच्चों। आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वो हमेशा होगा माइनस पाई से तो बड़ा और पाई और पाई से छोटा, यानी कि पाई आ सकता है, है ना, पाई से छोटे सारे एंगल बिटवीन और किसके, माइनस पाई, माइनस पाई से बड़ा, पाई और पाई से छोटा, प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट हमेशा यहां पे लाई करेगा, ठीक है। व्यापक रूप में जब तक निर्दिष्ट नहीं किया जाए जेड के कोणांक से तात्पर्य उसके मुख्य कोणांक से होता है, और मुख्य कोणांक कहां से कहां तक होगा, माइनस पाई से बड़ा और पाई और पाई से छोटा। जैसे बच्चों अपने त्रिकोणमितीय समीकरण पढ़े थे, जैसे साइन थीटा बराबर साइन अल्फा, तो उसका जनरल फॉर्म क्या था, n pi plus minus one की पावर एन अल्फा था ना ऐसा। मतलब बोले कि साइन में जीरो मान केवल जीरो डिग्री पर ही नहीं आता, एक सौ अस्सी डिग्री पर भी आता है, तीन सौ साठ डिग्री पर भी आता है, एक सौ अस्सी के सारे मल्टीपल्स पर आता है, लेकिन हमने प्रिंसिपल वैल्यूज निकाली थी, है ना। तो बच्चों वैसे यहाँ पे क्या होता है, अगर वो खुद ना बोले तब तक हमें मुख्य कोणांक ही मानना है, और मुख्य कोणांक कहां से कहां तक होगा, माइनस पाई से लेके पाई तक, पाई इंक्लूड होगा ना, माइनस पाई से बड़ा। ये चार क्वाड्रेंट अपने होते ही हैं, बचपन से तुम जानते हो सारे, तो plus plus minus plus minus minus plus minus, ये भी काम आएगा, इस बात को बिल्कुल दिमाग में फिट कर लेना भाई। पहले चतुर्थांश में ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, निरूपित करते समय पहले वास्तविक संख्याओं को लेते हैं, फिर काल्पनिक संख्याओं को लेते हैं, या जनरली बोलूँ कि पहले एक्स अक्ष और फिर वाई अक्ष। किसी भी बिंदु का निर्देशांक प्लॉट करते टाइम सबसे पहले किसका बच्चों, एक्स का, फिर किसका, वाई का। यहाँ पर एक्स होता है नेगेटिव, वाई होता है पॉजिटिव। यहाँ पर एक्स भी होता है नेगेटिव, वाई भी होता है नेगेटिव। यहाँ पर एक्स होता है पॉजिटिव और वाई होता है नेगेटिव। तो plus plus minus plus minus minus plus और माइनस, ये काम आएगा भी थोड़ी देर में। अब बच्चों आ जाओ, देखो ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अगर हमारा प्रश्न ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में है, ठीक है, और दोनों प्लस प्लस है, दोनों प्लस प्लस है, तो डायरेक्ट हमारा जो कोणांक होगा बच्चों थीटा होगा, जो भी हम निकालेंगे बिटवीन माइनस पाई एंड मतलब पाई माइनस पाई से बड़ा, पाई और पाई से छोटा ना। यदि ये तो हो गया, देखो ये फर्स्ट में हो गया केवल थीटा, अगर सेकंड में होता है तो बच्चों हम क्या बोलेंगे, पाई माइनस थीटा।
अगर सेकंड क्वाड्रेंट में जाता है तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, पाई माइनस थीटा। सेकंड से मतलब माइनस प्लस हो तो ये प्लस प्लस। थर्ड से मतलब अगर माइनस माइनस हो तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, माइनस पाई प्लस थीटा। इस ब्रैकेट को ओपन करो एक बार, तो पाई तो माइनस का और थीटा किसका हो जाएगा, प्लस का। जो भी थीटा आएगा उसमें माइनस पाई ऐड कर देंगे। यदि फोर्थ में रहता है यानी कि प्लस और माइनस में रहता है तो हम डायरेक्ट क्या लगा देंगे, नेगेटिव थीटा। ये चारों बातें याद कर लो, कुछ भी नहीं है। दोबारा बच्चों देखो इसमें थोड़ी सीक्वेंस गड़बड़ा रही है, फर्स्ट यहाँ पे होना चाहिए क्योंकि हम यूं चलते हैं ना, पर समझ जाना भावनाओं को, है ना। अगर प्लस प्लस है, अगर प्लस प्लस में है तो केवल थीटा जो निकालोगे वो आंसर होगा। माइनस प्लस में सेकंड में है ना, तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, पाई माइनस थीटा। थर्ड में माइनस माइनस तो माइनस पाई प्लस थीटा, ठीक है, और प्लस और माइनस यानी कि फोर्थ में तो बच्चों केवल माइनस थीटा। अगर ये चारों बातें तुम्हारे दिमाग में फिट है तो अगली जो एक्सरसाइज या प्रश्न हम करने वाले हैं सारे बहुत आसान हो जाएंगे। कर लोगे? दोबारा याद करो फटाफट से। प्लस प्लस है तो प्लस प्लस है तो यहाँ पे आओ, प्लस प्लस है तो केवल थीटा, माइनस प्लस है तो pi minus theta, minus minus है तो माइनस पाई प्लस थीटा, ठीक है, और प्लस माइनस है तो नेगेटिव थीटा। इतनी सी बात है बस। अब आओ बच्चों ध्रुवीय रूप, फिर एक साथ क्वेश्चन करते हैं, पोलर फॉर्म है ना बच्चों। इसकी पोलर फॉर्म देखो, z plus x iota y को आर्गंड समतल में निरूपित करने वाले बिंदु पी एक्स वाई, पी लगा देते हैं पोलर फॉर्म के लिए ना। ध्रुवीय निर्देशांक आर थीटा हो तो आर क्या होता है बच्चों, root x square plus y square, यानी कि ये हो गया इसका मापांक। और थीटा जो निकालोगे वही tan inverse y upon x. यहां पर एक्स बच्चों क्या हो गया, आर कोस थीटा, वाई क्या हो गया, आर साइन थीटा। हमेशा कोस थीटा क्षैतिज को शो करता है, ठीक है, और साइन थीटा ऊर्ध्वाधर को शो करता है। तो x प्लस आयोटा वाई को हम ऐसे भी लिख सकते हैं पोलर फॉर्म में, r cos theta plus iota r sine theta. R common ले लो, r cos theta plus iota sine theta, very important, ठीक है। करें स्टार्ट, चलो ये देखो वही वाई एक्सिस पे तो आर साइन थीटा आ गया और क्षैतिज पे आर कॉस थीटा आ गया, सेम चीज। थीटा हम निकाल ही लेंगे, थीटा निकालना मैं तुम्हें सिखाता हूं। तो एग्जाम्पल से करें बच्चों एक बार। इस एग्जाम्पल से जितनी भी थ्योरी मैंने तुम अब तक की पढ़ाई है वो सारी समझ में आई, क्योंकि अब तक 80% क्लियर हुई है, 100% क्लियर नहीं हुई। तो बच्चों आओ विद एग्जाम्पल अपन करते हैं, ध्यान से देखना। आप सम्मिश्र संख्या को ध्रुवीय रूप में निरूपित कीजिए। सबसे पहली बात, सम्मिश्र संख्या x प्लस आयोटा वाई का ध्रुवीय रूप बच्चों क्या होता है, r, है ना, cos theta plus iota sine theta. के इस बात से बिल्कुल सहमत हो सभी? तो सबसे पहले अपन r निकालें। अच्छा पहली बात आ जाओ, तो यहां पर बच्चों देखो x का जो कंपेयर करेंगे वो क्या हो जाएगा, r cos theta से, है ना। y को कंपेयर करेंगे तो आर साइन थीटा. बोलो एग्री हो या नहीं हो? अच्छा इक्वेशन वन ध्यान से देखना, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को स्क्वायर करके ऐड करने पर ये बात तुम्हें लिखनी पड़ेगी, इन दोनों को स्क्वायर करो ऐड करो, तो बच्चों क्या आएगा, R square cos square theta plus R square sine square theta, ठीक है, बराबर x square plus y square. बच्चों यहां से आर स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो अंदर क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta. बात समझ में आ रही है सभी के? यहाँ पे क्या आ गया, x square plus y square. बच्चों इसकी वैल्यू कितनी होती है, वन। आप ब्रैकेट में चूंकि लगा के लिखना, चूंकि हम जानते हैं sine square theta plus cos square theta बच्चों कितना होता है, वन। तो आर स्क्वायर बराबर कितना आ गया, x square plus y square. तो बच्चों आर की वैल्यू कितनी आ गई, under root x square plus y square. ये लीजिए आर का मान तो हमने निकाल लिया, ठीक है। तो यहां पर बच्चों क्या हो जाएगा, बिल्कुल ध्यान से देखना, आर एक्स का मान कितना है यहाँ पे बच्चों वन, और वाई का मान कितना है अंडर रूट तीन, बोलो हाँ है ना। तो यहाँ पे बच्चों आ गया वन प्लस तीन कितना आ गया, जल्दी से बता दो, तीन और एक चार, चार का रूट बच्चों कितना हो गया दो, ये आर का मान आ गया। पहली बात। अब हमें निकालना है इसका मापांक, तो हमने निकाल लिया, आर मीन्स मॉड्यूलस जेड ही तो होता है, ठीक है। अब निकालना है बच्चों इसका कोणांक आर्ग्यूमेंट, है ना। आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए ध्यान से देखना, थोड़ा सा ऊपर इसको करते हैं अपन, तुम सभी वाकिफ हो इस बात से। अब निकालते हैं बच्चों आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, निकालें क्या होता है, सभी जानते हो, टेन इनवर्स वाई बटा एक्स, ठीक है। आओ टेन इनवर्स वाई बटा एक्स, तो टेन इनवर्स बच्चों वाई की वैल्यू कितनी है, वाई की वैल्यू हमारे प्रश्न के अनुसार, ये प्रश्न हमारा क्या है, एक सेकंड इसको नीचा करना पड़ेगा ताकि तुम दोबारा देख पाओ। One plus root three iota ऊपर ले लो, ठीक है। तो one plus root three iota, देखो एक्स, एक second, x plus iota y, one plus root three iota. चलो देखो बच्चों आ जाओ, बच्चों वाई की वैल्यू कितनी है अंडर रूट तीन, और एक्स की वैल्यू कितनी है one, tan inverse under root तीन, अभी तो तुम्हें पता है ही, ठीक है। टेन इनवर्स अंडर रूट तीन की यदि हम बात करते हैं, ठीक है, तो बच्चों अंडर रूट तीन का मान कितना होता है, टेन पाई बाई थ्री, यही होता है ना, टेन साठ डिग्री, ठीक है। इनवर्स से बच्चों, तो जब तुम बारहवीं क्लास में जाओगे ना, बारहवीं क्लास में आपके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक चैप्टर है, उसमें बताया जाता है कि टेन इनवर्स से टेन कब कैंसिल होगा, जब इसके प्रिंसिपल प्रिंसिपल वैल्यू की बात कर रहा होगा ना, तो इसके प्रिंसिपल वैल्यूज के अंतर्गत आ रहा है। तो ये बच्चों कोणांक जो हमारा ना वो पाई बटा तीन आ गया फिलहाल तो, लेकिन अभी तक क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है। ये देखो बच्चों, ये one plus root three iota plus plus है ना, पहले क्वाड्रेंट में है ना, और पहले में मैंने तुम्हें क्या समझाया था, बिल्कुल ध्यान से देखो इधर आओ, पहले में क्या था, थीटा, यानी कि जो हमारा एंगल है कौन सा है, ध्यान से देखना, pi by three as it is आ जाएगा, यानी कि हमने थीटा निकाल लिया बच्चों, फाइनल कितना, पाई बटा तीन। अब तुम बिल्कुल आराम से हल्ला करके लिखो कि फाइनल इसकी पोलर फॉर्म बच्चों कितनी आ गई हमारे पास, आर, आर का मान कितना है दो, ठीक है, cos theta plus iota sine theta. ये लीजिए बच्चों, ये हमने इसकी पोलर फॉर्म निकाल ली। अब तुम्हें शक हो तुम्हारे आंसर पे, तो चेक करने के लिए बच्चों क्या कर सकते हैं, चेक करना बता रहा हूं, इसको वापस सॉल्व कर लो तुम, है ना। आ जाओ, दो कॉस साठ डिग्री, बच्चों कॉस साठ डिग्री का मान तुम जानते हो बचपन से एक बटा दो ही होता है, है ना। आयोटा साइन साठ डिग्री बच्चों कितना होता है, अंडर रूट तीन बटा दो होता है, बोलो हाँ या ना। तो बच्चों इसका एलसीएम लो, कितना आ गया, ऊपर आ गया one plus root three iota, दो से दो cancel, one plus root three iota ही तो था हमारा प्रश्न। एक कन्वर्ट ही तो किया भाई, पोलर फॉर्म क्या है, उसी को दूसरे रूप में कन्वर्ट करना, बोलो हाँ या ना। अरे भाई एक मीटर को सौ सेंटीमीटर लिख दोगे फर्क थोड़ी पड़ेगा, तो ये लीजिए हमने इसको यही तो किया। अब क्लियर है क्या, समझ में आई क्या बात। अब यहाँ पे देखो बच्चों ना, अगर ये ऐसे होता one minus root three iota, ध्यान से देखना, one minus root three iota. अब जब one minus root three iota होता तो यहाँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसके मापांक पे, अच्छा यहाँ भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं नेगेटिव वगैरह नहीं लेने होते सीधा ना। तो one minus root three iota से मतलब क्या है, ध्यान से देखना, क्योंकि ये जो मैं तुम्हें मेथड बता रहा हूँ ना, ये तुम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के कॉन्सेप्ट से बच जाओगे। बात समझ में आ रही है? वरना फिर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में जो तुम रेंज, डोमेन, बहुत सारी बातें जो तुम बारहवीं क्लास में सीखोगे तब जाके मजा आएगा। इसका और भी मेथड है, फिलहाल तुम क्या करो, जो मैंने चार्ट बताया ना, तीसरे में चला जाए तो माइनस पाई प्लस थीटा, पहले में थीटा, दूसरे में पाई माइनस थीटा, चौथे में माइनस का थीटा। अब अगर ये वन माइनस अंडर रूट तीन आयोटा होता तो प्लस माइनस चौथे में, तो हम इस पाई बाई थ्री को कर देते माइनस पाई बाई थ्री, और यहां पे मैं क्या लिखता, cos bracket minus pi by three plus iota sine minus pi by three. Cos minus theta cos theta होता है तो cos pi by three as it is रहता, और यहाँ पे minus sine minus iota sine pi by three आ जाता, ठीक है। तो और एग्जाम्पल करेंगे तो अपने आप आ जाएंगे इस तरह के सारे एग्जाम्पल, है ना। तुम्हारी प्रश्नमाला में भी ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं। अपन एक और एग्जाम्पल करते हैं, थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, इसको नोट डाउन कर लेना बच्चों आराम से, ठीक है। इसका एक और तरीका यहाँ पे मेंशन है जो प्रॉपर तुम्हें एग्जाम में करना होगा ना, जिस तरह से लैंग्वेज लिखते हुए, वो आप नोट डाउन कर लेना। आगे बढ़ते हैं, ध्रुवीय रूप में रूपांतरित कीजिए, बहुत आसान है, करते हैं वो। वही बच्चों ध्रुवीय रूप क्या होता है पता है ना? अरे जल्दी बताओ, r cos theta plus iota sine theta. तो पहले आर का मान निकाल लेंगे, ठीक है। आओ बच्चों, आर का मान डायरेक्ट मापांक होता है root x square plus y square, लेकिन जो मैंने तुम्हें पिछले प्रश्न में समझाया ना, ऐसे तुम्हें ऐसे निकालना है, आर बराबर कॉस थीटा X बराबर आर कॉस थीटा, वाई बराबर आर साइन थीटा, दोनों तरफ वर्ग करने पर। अब चूंकि ऐसा ही प्रश्न दोबारा कर रहे हैं तो मैं थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूँ ना। तो बच्चों x की वैल्यू, अब यहां से पहले x की वैल्यू निकालने के लिए हमें एक काम और करना पड़ेगा। सर ये तो a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में रिप्रेजेंट है ही नहीं क्वेश्चन, तो पहले इसको कन्वर्ट करें अपन। तो आ जाओ बच्चों, इसको एक बार अपन थोड़ा सा होल्ड करके पहले अपन वो कन्वर्जन कर लेते हैं थोड़ा सा, है ना, ध्यान से देखना। तो ये आ गया जेड बराबर बच्चों कितना, माइनस का सोलह बटा one plus root three iota. इसको one minus root three iota से गुणा भी करेंगे और वन माइनस अंडर रूट तीन आयोटा से भाग भी देंगे। बच्चों ऊपर देखो, मल्टीप्लाई करो, माइनस सोलह को एक से करो कितना आ जाएगा, माइनस का सोलह, माइनस को माइनस से करोगे प्लस सोलह को अंडर रूट तीन आयोटा से सोलह अंडर रूट तीन आयोटा। नीचे चलते हैं जी, एक का स्क्वायर एक, अंडर रूट तीन का तीन, आयोटा स्क्वायर का माइनस वन, एक और तीन चार, तो प्लस का तीन लगा दो। बच्चों नीचे चार है, चार से एक कैंसिल हो जाएगा तो माइनस का चार प्लस चार अंडर रूट तीन आयोटा। ये हमने इसको प्रॉपर कन्वर्ट कर लिया ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में। अब यहाँ पे आ जाओ बच्चों, एक्स का मान तो कितना है, माइनस का चार, ठीक है। अच्छा वाई का मान कितना है सर, वाई का मान है चार अंडर रूट तीन, ये लीजिए, ये हमारे पास इसका मापांक आ जाएगा, आर का मान आ जाएगा ना। तो आइए बच्चों, चार का स्क्वायर सोलह प्लस चार का स्क्वायर सोलह, अंडर रूट तीन का तीन, सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है। और ये आ गया बच्चों अंडर रूट चौसठ, अंडर रूट चौसठ कितना होता है आठ, ये हमारे पास आर का मान आ गया, that is modulus of Z, मापांक आ गया फिलहाल तो। अब हमें थीटा निकालना है, इसका कोणांक, और थीटा निकालने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, पता है ना तुम्हारे को, जल्दी बोलो हाँ या ना, खुद भी करो, टेन इनवर्स, ठीक है, y अपॉन एक्स, इस बात का ध्यान रखना बच्चों। एक बात और ध्यान रखो ना, यहाँ पे हमें मोड लगाना है, मतलब नेगेटिव से तुम्हें बिल्कुल मतलब नहीं है, यहाँ पे मोड लगा देना हमेशा, ठीक है। अगर कोई आ भी जाए तो, है ना, फिलहाल तो इसमें नेगेटिव साइन नहीं है, जहां जहां नेगेटिव साइन आएगा वहां पे तुम्हें क्या लगाना है बच्चों, मोड लगाना है। यहाँ भी मोड लगा देना, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जो मैंने तुम्हें मेथड बताया, क्योंकि मोड लगाने से क्या होगा, जो माइनस प्लस का कंफ्यूजन है वो खत्म। जो हम फाइनल आर्ग्यूमेंट लिख रहे हैं, फाइनल कोण कोणांक लिख रहे हैं, थीटा लिख रहे हैं, वो तो मैं उस चार्ट के अकॉर्डिंग लिख ही रहा हूं ना, ठीक है। आओ अब आ जाओ साहब, है ना, तो करें स्टार्ट। टेन इनवर्स वाई का मान कितना है, चार अंडर रूट तीन, इसका कितना है माइनस का चार, ठीक है, ये कैंसिल, तो वही अंडर रूट तीन आ गया, अंडर रूट तीन आ गया तो बच्चों डायरेक्ट लिख दूं क्या, बोलो क्या आ गया, टेन साठ डिग्री, यानी कि पाई बाई थ्री।
अब हमें क्या देखना है, कौन से चतुर्थांश में बच्चों, माइनस प्लस, माइनस प्लस के लिए हम करते हैं बच्चों तीसरे में, सॉरी दूसरे में, दूसरे में पाई माइनस थीटा, ठीक है। तो यहां पर जो हमारा थीटा है ना फाइनल, वो क्या आ जाएगा pi minus pi by three. ये थीटा से मतलब कौन है जो मैंने समझाया था वो वाला ना, तो pi minus pi by three two pi by three, तो यहाँ पर जो फाइनल हमारा कोणांक है बच्चों टू पाई बाई थ्री आ गया, तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा जेड, ठीक है, आर का मान आठ आया, ठीक है, cos two pi by three plus iota sine दो पाई बटा तीन, ये फाइनल आंसर है जी, खत्म। कर लोगे आराम से, आ जाओ मैच कर लेते हैं। Cos two pi by three plus iota sine two pi by three. तो बात समझ में आ रही क्या? अब यहाँ पे देखो सॉल्यूशन करते समय तुम्हें एक बात लिखनी है, क्या, जैसे मैंने pi minus pi by three क्यों किया, अब वो चार्ट बनाना है पर जो मैंने थोड़ी देर पहले बनाया था, चूंकि माइनस प्लस दूसरे चतुर्थांश में दूसरे में पाई माइनस थीटा, ठीक है, कोणांक बराबर पाई माइनस थीटा, तीसरे में अतः माइनस पाई प्लस थीटा, चौथे में अतः माइनस थीटा, पहले में है अतः थीटा, इस तरह से तुम्हें करना है। तो बहुत आसान मेथड है क्या, चार्ट समझ में आ रहा है ना, जल्दी बोलो हाँ है ना, बहुत क्लियर है। अब ऐसे अपन बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे बच्चों, अगले वीडियो में तुम्हारी पाँच पॉइंट दो प्रश्न वाला हम शुरू करेंगे, लेकिन बिल्कुल ध्यान से सुन लो, तुम ट्राई करो बच्चों, पहले मेरी गारंटी है तुम्हारे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे यदि ट्राई करोगे तो, ठीक है। ट्राई करने के बाद जब तुम पाँच पॉइंट दो के वीडियोस देख, देखोगे, जो अगला पार्ट होगा हमारा, फिर आपको सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत हाई लेवल का हो जाएगा। मैथमेटिक्स में बिना ट्राई किए कुछ भी नहीं है, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो मैंने समझा ही दिया ना। मैं चाहता तो डायरेक्ट पाँच पॉइंट दो प्रश्न वाला शुरू भी कर सकता था बच्चों, बट नहीं, मैंने पहले तुम्हें कॉन्सेप्ट समझाया, एग्जाम्पल किए सारे अपन ने, ठीक है। अब तुम प्रश्न खुद से ट्राई करो, कोई बात नहीं, नहीं हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर वीडियो देखना, लेकिन ट्राई करने के बाद। मिलते हैं बच्चों, धन्यवाद।